हेलो व्यूअर्स, आप सभी का Tastyvegrecipe में बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बनाएंगे बहुत ही चीज़ी garlic bread pizza की रेसिपी। बहुत ही क्विक और इजी रेसिपी है, तो चलिए शुरू करते हैं बनाना। चीज़ी garlic bread pizza बनाने के लिए यहाँ पे मैंने garlic bread के स्लाइसेस ले लिए हैं। लेकिन अगर आपको अपने आसपास garlic bread नहीं मिल रहा तो नो वरीज, आपको कहीं भी भटकने की ज़रूरत नहीं है। आप बटर लीजिए और उसमें हल्का सा ग्रेट करके गार्लिक ऐड कर लीजिए और इस पर अप्लाई कर दीजिए, बिल्कुल वही फ्लेवर आएगा। उसके बाद ये आपके ऊपर है कि आप उसे स्क्वायर शेप में ही रखना चाहते हैं या फिर सर्कल करना चाहते हैं। तो यहाँ पर मैंने एक टेबलस्पून pizza सॉस लगा लिया है अच्छे से ब्रेड स्लाइसेस के ऊपर। बहुत ही झटपट बनने वाली इवनिंग स्नैक की रेसिपी है ये, आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिए, आपको आपके बच्चों को बहुत ही पसंद आने वाला है। उसके बाद ग्रेट किया हुआ चीज़ रख देंगे इसके ऊपर हम। यहाँ पे आप चाहे तो Mozerella cheese यूज़ कीजिए या फिर अगर आपके पास Mozerella cheese नहीं है तो सादा वाला जो प्रोसेस चीज़ है ना वो भी यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद थोड़े से जो स्वीट कॉर्न्स है वो इसके ऊपर डाल देंगे। वेजिटेबल्स की चॉइस बिल्कुल आपके हिसाब से आप यूज़ कीजिए, आपको कौन से वेजीज पसंद है। मैंने यहाँ पे स्वीट कॉर्न और कैप्सिकम चूज़ किया है। आप चाहे तो ऑलिव्स, बेबी कॉर्न्स, टमेटोज़ इनमें से कोई भी यूज़ कर सकते हैं। वेजिटेबल डालने के बाद इसके ऊपर से हम छिड़क देंगे थोड़े से chilli flakes और Oregano. उसके बाद आपकी चॉइस है, आप चाहे तो इसे Microwave में भी मेल्ट कर सकते हैं चीज़ को या फिर कढ़ाई में भी मेल्ट कर सकते हैं। अगर आप Microwave कर रहे हैं तो दो मिनट के लिए रख दीजिए उसके अंदर, या फिर अगर आप कढ़ाई यूज़ कर रहे हैं तो यहाँ पे थोड़ा सा बटर डाल दीजिए कढ़ाई में और जैसे ही बटर मेल्ट होता है इसमें हम रख देंगे हमारे garlic bread के स्लाइसेस। गैस का जो फ्लेम है उसको आप यहाँ पे लोएस्ट रखिए ताकि धीरे धीरे करके हमारा जो ब्रेड का क्रस्ट है वो एकदम क्रिस्पी हो जाएगा और चीज़ भी मेल्ट हो जाएगा ऊपर से। तो लगभग तीन से चार मिनट इसे लग जाएगा कढ़ाई में और तब तक हमारा जो चीज़ है बहुत अच्छे से मेल्ट हो गया है। बस बिना देरी किए एंजॉय कीजिए। अगर आप ऐसे ही मज़ेदार और झटपट बनने वाली recipes देखना चाहते हैं तो जुड़े रहिए मेरे चैनल के साथ।